आज लता जी हमारे बीच में नहीं रही। पुरे देश के लिए और विशेश कर संगीत में जिनकी रूची है और संगीत के ख्षेत्र के लिए ये अपून यक्षती है। लता जी का जीवन बचपन से ही संगीत को समर्पित रहा। सूर साधना में अंतिम सास तक वो अपना यूगदान करती रही। और साध दसक तक भारतिय संगीत को, भारतिय सास्त्रिय संगीत को, भारतिय फिल्मों के संगीत को वो सजाती रही, समार्ती रही। गाना चाहे कोई भी हो, भक्ति गीत हो, चाहे सास्त्रिय संगीत हो, या चाहे फिल्मी गाने हो। लता जी ने सभी प्रकार के गानों से उनके चाहने वालों के मन को मुहा है। लता जी की आवाज इस्वर की देन थी। जैसे कोई बच्चे की मुश्कान क्या कोई धर्म, कोई महजब नहीं होता है। उक्ते हुए सुर्य की रोस्ने का कोई मजब, कोई धर्म नहीं होता है, फूलों की खुस्वु का कोई मजब, कोई धर्म नहीं होता है, इसमें इस्वर का आवास होता है, इसी प्रकार से लता जी की आवाज का भी कोई मजब, कोई धर्म, कोई सिमाय नहीं थी, वो पूरे वि मेरे घंणिष्ट रिष्टे रहें कई बार मेरे जीवन के नाजुक से नाजुक पलों में मुझे उन्होंने डाडस बन्धाने का भी काम किया है और हमेशा उन्होंने जब भी फॉन किया तो फिल्म इंड़स्ट्री के लिए किया यह संगीत के लिए किया इतना समर्पिक यूगों तक लताजी की स्वर्षवादना और लताजी की आवाज और लताजी का संगीत के प्रती लगाव अनेक पिडियों तक सब को प्रेणा देता रहेगा और आज जब लताजी नहीं रही है तब मेरे जैसे करोडों के चाहने वाले एक रिक्तता का अनुभव कर रहे हैं उसकी शती पूर्ती होना मैं संभव देखता हूं लता मंगेशकर ने अनेक भारतिय भासाओ के संगीत को भी अपने योगदान से मजबूत करा लोगप्रिय किया और मूल सास्त्रिय संगीत से बने गानों से उन्होंने नई पीडि को भी सास्त्रिय संगीत को जानने का और उसकी मधूर्ता को पहचानने का मुका दिया आज लता जी हमारे बीच में नहीं है हमेशा गीता में इस्वर में इनकी स्रद्धा रही मैं इस्वर के स्रीचरणों में यही प्रात्ना करता हूं कि लता जी की आर्त्मा को चीर सांती दे और उनके चाहने वाले को इस सद्मा स सहन करने की सकती दे ओम सांती सांती सांती